हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY IAS की एक और नई वीडियो में। और दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Good Governance Index 2021 के बारे में। अभी रिसेंटली यहाँ पे आप कह सकते हैं, यहाँ पे ये इंडेक्स जो है उसे रिलीज़ करा गया है और ये इंडेक्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Important in the sense of आपके एग्जामिनेशन के लिए तो है ही, पर एज आपके लिए जो नॉलेज है, आपकी जो जनरल अवेयरनेस है, इसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। आखिर ये इंडेक्स कैसी होती है, किस तरीके से काम करती है, कौन से पैरामीटर पे काम करती है, कौन डिसाइड करता है कि आखिर कौन से पैरामीटर होंगे, या फिर कौन डिसाइड करता है कि आखिर बेस्ट परफॉर्मेंस किसकी रही है। ये सारे सवाल, इसके साथ साथ किसकी अच्छी परफॉर्मेंस रही थी यूटी में, मतलब कि यूनियन टेरिटरीज में किसने अच्छा परफॉर्म करा, स्टेट वाइज किसने अच्छा परफॉर्म करा, यहाँ पे अलग-अलग आप कह सकते हैं एरिया में भी जो ये इंडेक्स है उसने रिपोर्ट दी थी, उन सभी को मतलब कि इन डिटेल हम लोग Good Governance Index 2021 के बारे में सारी बातें इन डिटेल आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। अगर आपके पास कोई डाउट होते हैं या फिर आपके पास कोई सजेशन है जो कि आप हमसे बताना चाहते हैं तो वो आप मुझसे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। हम लोग डेफिनेटली उस पर काम करेंगे और आप लोगों को एक बेस्ट क्वालिटी कंटेंट देने की कोशिश करेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ बताना चाहूँगा एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन Unacademy की तरफ से। दोस्तों, यहाँ पे Unacademy की तरफ से UPSC टॉपर जागृति अवस्थी जी हैं जिनकी एयर 2 आई है और ये Unacademy से बिलोंग करती हैं। एंड दोस्तों, यहाँ पे आप सभी बच्चों के लिए जो कि अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं, उन सभी बच्चों के लिए 29 December से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं सभी अपकमिंग ईयर्स के लिए, जहाँ पे ये बच्चे खुद को जाके एनरोल कर सकते हैं। और Unacademy आप लोग के लिए लेके आया है फ्री टेस्ट सीरीज, जैसे कि मुनरल मंडे जो कि हर मंडे को शाम को 8 बजे होता है, T twenty daily current affairs Monday to Friday शाम को 7:30 बजे और Abhiyan daily static quiz 2.0 Monday to Friday सुबह 10 बजे आप लोग को देखने को मिलेगा। और दोस्तों, यहाँ पे आप खुद को जाकर एनरोल कर सकते हैं और जब आप यहाँ पे एनरोल करेंगे तब हमारा कोड STUDY IAS जरूर यूज़ कीजिएगा फॉर योर बेनिफिट्स। Unacademy ना ही केवल आपको बेनिफिट्स देता है इनके, पर आप लोगों को ऐसे ऐसे स्पेशल फीचर्स देता है जिससे कि आपकी प्रिपरेशन में आपकी मदद हो सके और आप अपनी प्रिपरेशन में और बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें। ऐसे बच्चे जो कि फाइनेंशियल अनस्टेबल हैं उनके लिए भी Unacademy अपनी तरफ से काफ़ी सारी सर्विसेज लेके आया है, जिससे कि उन सभी बच्चों की मदद हो सके जो कि आप कह सकते हैं किसी ना किसी पैसों की दिक्कत की वजह से अपने सपनों को पूरा नहीं कर पा रहे थे। और इसी बात को ध्यान रखते हुए Unacademy उन बच्चों के लिए लोन की फैसिलिटी भी लेके आया है। ओके, चलिए दोस्तों, ये तो बात हो गई यहाँ पे Unacademy की। अब बात करते हैं Good Governance Index के 2021 के बारे में। अभी रिसेंटली 25 December को आप कह सकते हैं Good Governance Day बनाया गया था हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, और उसी के दौरान यहाँ पे रिलीज हुई थी आपकी Good Governance Index 2021 की रिपोर्ट। ये जो इंडेक्स है इसे प्रिपेयर करा था department of Administrative Reforms and Public Grievance ने।
मतलब कि DARPG ने, Ministry of Personnel, Public Grievance and Pension ने, ओके, इन सभी ने मिलकर यहाँ पे इस आप कह सकते हैं जो इंडेक्स है इसे आप कह सकते हैं प्रिपेयर करा था। ये जो इंडिया की रैंक आई है इस साल, इस आप कह सकते हैं इसमें आई है 49 in the Chandler good government index. Okay, अभी ये जो होती है आपकी Good Governance Index 2021, ये तो हमारी आप कह सकते हैं गवर्नमेंट, हमारा जो डिपार्टमेंट है, हमारी सरकार प्रिपेयर करवाती है। ओके, लेकिन आप कह सकते हैं Chandler Good Government Index जो है ये आप कह सकते हैं ओवरऑल वर्ल्ड के लेवल पर होती है। तो ये दोनों ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं Good Governance Index के बारे में। बेसिकली ये कॉम्प्रिहेंसिव और इम्प्लीमेंटेबल फ्रेमवर्क होता है जो कि एसेस करता है स्टेट की आप कह सकते हैं गवर्नेंस को। पूरे ही स्टेट में किस तरीके से यहाँ पे आप कह सकते हैं जो स्टेट की स्टेट्स हैं, मतलब कि स्टेट जो यहाँ पे वर्ड यूज़ हुआ है वो हमारे नेशन के लिए हुआ है। जो स्टेट्स हैं हमारी, जैसा कि हो गया आपकी उत्तर प्रदेश, गुजरात, ये सब स्टेट होगी हमारी, और यूनियन टेरिटरीज दिल्ली वगैरह, ओके, तो ये सब हमारी यूनियन टेरिटरीज होगी। इन सभी को रैंकिंग दी जाती है स्टेट और डिस्ट्रिक्ट वाइज। ऑब्जेक्टिव क्या होता है आखिर इस Good Governance Index का, कि क्रिएट कर सकें एक ऐसा टूल जिसको यूज़ किया जा सके यूनिफॉर्मली अक्रॉस द स्टेट्स, कि हम लोग ये जान सके कि आखिर किस तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं यहाँ पे इंटरवेंशन लिया जा सकता है सेंटर के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। ओके, कि किस तरीके के अलग-अलग यहाँ पे और कुछ रिफॉर्म्स लाए जाएं जिसमें कि उनका जो गवर्नेंस है इसे बढ़िया करा जा सके। जो आपका Good Governance Index का फ्रेमवर्क होता है, ये इंडेक्स प्रोवाइड करवाता है कंपैरेटिव पिक्चर अलग-अलग स्टेट के, उनके यहाँ पे डेवलपिंग एक competitive स्पिरिट दिखाता है कि वो लोग देख सकें कि अच्छा एक दूसरे स्टेट में यहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस हो रही है तो एक दूसरे स्टेट को यहाँ पे मोटिवेशन मिले कि वो और अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकें। Good Governance Index जो है 2021 का, ये कहता है इसके अंदर 20 स्टेट्स हैं जो कि यहाँ पे इंप्रूव होती हैं अपने कंपोजिट आप कह सकते हैं गुड गवर्नेंस स्कोर के द्वारा। और आप कह सकते हैं ये जो स्कोर दिया जाता है ये दिया जाता है आप कह सकते हैं यहाँ पे हमारा Good Governance Index 2019 के स्कोर से। अब की बार जो हुआ है ये इंप्रूव वर्जन दिखाई दिया है। जो यहाँ बता दूं आपको कि Good Governance Index जो होता है ये एक बाई एनुअल एक्सरसाइज होती है, दो बार होती है। ओके, इस तरीके से ये काम करता है। किस बेसिस पे यहाँ रैंकिंग होती है, तो यहाँ पे 10 सेक्टर होते हैं और 58 इंडिकेटर्स होते हैं। आप 58 इंडिकेटर्स के बारे में तो इस वीडियो में नहीं बता पाऊंगा, लेकिन 10 फैक्टर जो होते हैं, 10 सेक्टर जो हैं जो कि लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वो हैं आपके एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स, मतलब कि एग्रीकल्चर और उससे रिलेटेड जितने भी हो गए वो, कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज होगी आपकी, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो गया, पब्लिक हेल्थ हो गई, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर यूटिलिटीज़ होगी आपकी, इकोनॉमिक गवर्नेंस होगी आपकी, social welfare and development, judicial and public security, environment और सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस। ये हैं वो 10 फैक्टर जो कि सेक्टर जो कि डिपेंड करते हैं किसी के आप कह सकते हैं स्टेट की यूनिट टेरिटरीज की रैंकिंग पर। चेक किया जाएगा इन 10 सेक्टर पे और ये 58 इंडिकेटर्स पे कि आखिर किसको क्या रैंक दी जाएगी, कौन फर्स्ट पे आएगा, कौन सेकंड, थर्ड और कौन लास्ट में आने वाला है। यही वो 10 सेक्टर हैं जो कि डिसाइड करते हैं कि कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है, किसने सबसे खराब परफॉर्म करा है।
अब रैंकिंग क्या हुई है, देखिए चार ग्रुप में बांटा गया है। रैंक जो है उसके अंदर गुजरात ने यहाँ पे आप कह सकते हैं टॉप करा है और यहाँ पे बताया गया है कि जिस हिसाब से गुजरात की रैंक आई है ये काफ़ी बढ़िया आई है और उसके बाद महाराष्ट्र और गोवा है। ग्रुप बी के अंदर जितनी कैटेगरीज लाई गई थी वो यहाँ पे मध्य प्रदेश ने टॉप करा था और उसके बाद राजस्थान और छत्तीसगढ़ है। North east and hill state की बात करें तो यहाँ पे हिमाचल ने टॉप करा है, उसके बाद आपकी मिजोरम और उत्तराखंड हो गई और यूनियन टेरिटरीज में आपकी दिल्ली ने टॉप करा है। 14% इंक्रीज हो गया है इसका पिछले साल से, जो यहाँ पे आपका Good Governance Index आया था 2019 का, उसके हिसाब से काफ़ी अच्छी यहाँ पे ग्रोथ दिखी है। काफ़ी सारी अलग अलग स्टेट्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है और अच्छी बात है कि हर एक स्टेट जो है वो अच्छा परफॉर्म करे पिछले साल से और, और बेहतर करके आगे आए। अब देखिए बहुत सारे इनिशिएटिव भी लिए गए हैं कि गुड गवर्नेंस के लिए, जैसे कि नेशनल ई गवर्नेंस प्लान हो गया आपका, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट हो गया आप कह सकते हैं 2005 वाला, डिजिटल इंडिया हो गया और माई जीओवी। ये भी ऐसे इनिशिएटिव हैं जो कि लिए गए हैं गुड गवर्नेंस के लिए कि एक आप कह सकते हैं स्टेट के अंदर, एक यूनियन टेरिटरीज के अंदर जो सभी सेक्टर्स हैं वो अच्छा परफॉर्म करेंगे एंड ओवरऑल यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिलेगी किसकी, स्टेट की, जो कि भलाई किसकी होगी, नेशन की। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है कि सभी लोग साथ मिलकर अगर काम करेंगे तो एक अच्छा आप कह सकते हैं एग्जाम्पल रहेगा एक अच्छी गवर्नमेंट का। ओके, तो दोस्तों ये है सारी बातें। आई होप कि आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आपके अभी कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।